हेलो गाइज दिस इस मी अंकुर उपाद ध्याय वेलकम टू आवर चैनल शेर मार्केट एनलिसिस गाइज बात करने वाला हूँ टाटा मॉटर्स के स्टॉक के बारे में इस स्टॉक में कल के सेशन में आपको एक जोड़ार और शांदार तेजी देखने को मिल सकती है ऐसे संकेत आ रही है साथी साथ इस कंपनी की तरफ से कुछ बड़े डेवलपमेंट्स भी हम सभी को होते हुँ दिख रहे हैं जो मैंने आप सभी के साथ रिसेंट वीडियो में शेर भी करे थे मैं आप सभी के साथ कुछ ऐसी इंपोर्टेंट चीजें इस स्टॉक के बारे में बता रहा हूँ जो आपके लिए लॉंग टम के हिसाब से तो बहुत ही पॉजिटिव है बट शॉट टम के और ट्रेडिंग आइडिया के हिसाब से भी बहुत ही अच्छा दिख रहा है ये स्टॉक तो चलिए के करके मुझे मॉटिवेशन मिलती रहे अगर आपकी कोई कोई क्वेरी हो किसी स्टॉक से रिलेटेड या फिर मार्केट से रिलेटेड तो प्लीज कमेंड बॉक्स में कमेंड करें मैं उस पर या तो वीडियो बनाऊंगा या शॉट बनाऊंगा देखिए टाटा मोटर्स की तरफ सामने आएंगी मैं आप सभी के साथ शेयर करूंगा तो इतनी ही बात इस न्यूस के बारे में करेंगे जादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे कुछ पॉजिटिव संकेस जो की बहुत ही अच्छे आते हूँ दिख रहे सबसे पहले फ्राइडे के सेशन में चलिए आप जहां स्टॉक लगबग 12 बजे के बाद चलना स्टार्ट हुआ है और बंद हुआ मार्केट में अच्छी तेजी थी लेकिन मार्केट से पहले स्टार्ट हुआ था चलना एंड इस टॉक दे हाई पे क्लोजिंग देता हुआ दिखा वॉल्यम्स भी स्टॉक में अच्छे ही इस स्टॉक की बात करें और कुछ पॉजिटिव बताओं तो लॉंग टम के हिसाब से आपको पॉजिटिव बताता हुआ पहले जो मुझे दिखता है एक तो कंपनी इलेक्ट्रिक वीकल्स में मार्केट को लीड करती हुआ दिख रही है जैसा कि आप सभी को पता है यह इसका सबसे ज़्यादा बेनिफिट किसे होगा इलेक्ट्रिक वीकल्स बनाने वाली कंपनियों को आपको पता है मुझे पता है कि सबसे ज़्यादा लीड कहीं मार्केट में इस टाइम इलेक्ट्रिक वीकल्स में जो कर रहा है वो टाटा मॉटर से कंपनी की बात करें तो इ साड़े 500 से साड़े 600 रुपे तक के लक्षे देख रही है तो यह बहुत ही positive चीज है अब मैं आपको और भी कुछ चीजां बता हूं तो अब भी बहुत है अगर यह बहुत ही कम देखने को मिल रही है अगर यह 50% से जादा होती तो हम और ज्यादा बुलिश हो सकते थे इस स्टॉक पे इस स्टॉक की बात करें तो पिछले एक महीने में स्टॉक ने 12% के positive returns दी है तीन महीने की बात करूँ तो लगबग 2% के positive returns है छे महीने की बात करूँ तो 14% negative returns एंड अगर एक साल की बात करूँ तो इस स्टॉक में 42% के बहुत ही जोड़दार returns देखने को मिलें आप सभी के साथ अब इस trading में क्या positive दिख रहा है सबसे पहले तो कल के लिए ADR से संके जो है वो बहुत ही शांदार आते हुए दिख रहे हैं मेरे पास एक जो हमारे विगोरों का comment आया था कि कोई मुझे बताएगा ADR क्या होता है अगर मैं ADR को आपको एक simple भाहसा में बोलू तो American Depository Receipt यानि कि आ हम लोग उनके ADR को देखकर अगले दिन का भाहो का अनुमान लगा सकते हैं यह exactly same नहीं होते एंड आपको कुछ important और बताऊं तो इनमें तब ज्यादा आप focus करिए जब कोई news आई हो एंड फिर ADR react कर रहा हो या results आई हो तब react कर रहा हो उसके comparison में हमारे Indian equity market में almost same होता है लेकिन normally trading में अलग हो सकता है अभी ADR की बात करें तो लगबग 3.5% की तेजी दिखिए कल अमेरिका के बाजार में Friday के session में Tata Motors के ADR में अब हो सकता है कल के session में हमें भी अच्छी तेजी मिले बट यह जरूरी नहीं है 3.5% या उसके आसपास की दिखिए इस stock में कही ना कह सकते हैं उसके ऊपर की closing के बाद तो यह मेरी पूरी वीडियो Tata Motors के stock को लेकर hope आपको समझ में आई होगी thank you so much for watching this video have a great day